Hello everyone, welcome back to my channel WISDOM ACADEMY। I hope आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे एंड I know आप लोग बेसब्री से KVS PRT के result का इंतजार कर रहे हो, बट यस थोड़ा टाइम तो लगेगा result में, क्योंकि बहुत सारे दिनों में बहुत सारी shift में पेपर था और नॉर्मलाइजेशन में सारा कंपाइल करने में टाइम लगता है, तो थोड़ा सा वेट आपको और करना पड़ेगा। बाकी बच्चे जो हैं कह रहे हैं कि सुप्रीम कोर्ट ने, देखो 8 मई को हियरिंग थी बीएलएड वर्सेस डीएलएड की, सॉरी डाई बीएड वर्सेस डीएलएड वाले कोर्स की 8 मई को हायरिंग थी, बट उन्होंने ना डेट ऑफ जुलाई की दे दी है। तो सब कह रहे हैं कि अब जो result आएगा ना वो जुलाई के बाद आएगा, बट देखो ऐसा कुछ नहीं होने वाला। result मई के एंड तक या जून में मतलब आ जाएगा, जुलाई तक आपका result लेकर के नहीं जाएँगे। आज इस वीडियो में पर्टिकुलर हम नॉर्मलाइजेशन के बारे में बात करने वाले हैं कि नॉर्मलाइजेशन में क्या होगा, ठीक है। कुछ दिनों पहले मैंने एक वीडियो अपलोड करी थी चैनल पर और उसमें आपको नॉर्मलाइजेशन के बारे में सारा प्रोसेस बताया था कि नॉर्मलाइजेशन क्या होता है, किन के Marks बढ़ेंगे, किन के Marks घटेंगे। तो आप लोगों के ना बहुत सारे कमेंट्स थे, कुछ नेगेटिव कमेंट्स थे कि नॉर्मलाइजेशन में कभी भी ना Marks कम नहीं होते, हमेशा Marks बढ़ते हैं। तो ये चीज़ मैंने वीडियो में बोली थी कि जिनकी हार्ड shift थी उनके Marks बढ़ेंगे, लेकिन जिनकी इजी shift थी उनके Marks कम होंगे, ये बात मैंने बोली थी। तब आप लोगों के कमेंट्स थे कि नहीं, shift में जो है ना Marks हमेशा नॉर्मलाइजेशन में बढ़ते हैं बढ़ते हैं। तो देखो ऐसा कुछ भी नहीं होता। तो आज मेरे पास कुछ चीजें हैं जिसको मैं आपको शो कर सकती हूँ कि हाँ नॉर्मलाइजेशन में Marks घटेंगे भी, तो हमको उसके लिए भी मेंटली प्रिपेयर रहना है। देखो बहुत सारे फैक्टर हैं जो हमारी cutoff को ना अफेक्ट करने वाले हैं। आपने kvs librarian के देख लिया होगा 152, बहुत ज्यादा हाई cutoff गई है। और आज पेपर में जो कटिंग आई है वो भी आपने देखा होगा कि पहली बार kvs की हिस्ट्री में ऐसा एग्जाम रहा है ये जिसमें 25 से 27 नंबर का गैप है ओबीसी और जनरल के बीच में, मतलब किसी भी कैटेगरी से जनरल के बीच में पहली बार इतना ज्यादा है डिफरेंस। तो मैं ये बोलना चाह रही हूँ इस वीडियो के थ्रू, तो सेम ऐसा ना पीआरटी में भी हो सकता है। लाइब्रेरियन में kvs में 100 वैकेंसीज थी और हमारी cutoff जा रही है 152 और बच्चों स्कोर कर रहे हैं 166, 168, 172। बच्चों के लाइब्रेरी के स्कोर हैं 180 में से, जबकि इतनी, इतना टफ पेपर था लाइब्रेरी का, बहुत ज्यादा टफ पेपर था और बच्चे उसमें 172 स्कोर कर रहे हैं। तो ऑब्वियसली धांधलेबाजी हुई है। और आपने आज के पेपर में कटिंग भी देखी होगी जिसमें लिखा हुआ है कि 78% लोग हरियाणा और दिल्ली के ही हैं, बाकी जो हैं 22% वो लोग बाहर से सिलेक्ट हुए हैं। तो ऐसा ही सेम KVS PRT में भी हुआ होगा और काफी जगह पर तो चीजें पकड़ी भी गई थी, बट कुछ करा नहीं, अलग बात है। तो इससे मैं आपको ये बोलना चाह रही हूँ कि kvs के पेपर में भी बहुत बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं ना जो 160, 165 प्लस, 170 प्लस स्कोर कर रहे हैं ऑलरेडी। जब रिवाइज आंसर की अभी नहीं आई है, फर्स्ट आंसर की आई थी, उसमें ही बच्चों कितने स्कोर कर रहे हैं। सोचो रिवाइज आंसर की कि उनके तो और नंबर बढ़ जाएँगे, तो वो कितना स्कोर करेंगे, 180 में से 180। तो बहुत ही ज्यादा गलत चीज है ये। I hope हम लोग कुछ कर सकते हैं इसके लिए, जो भी गड़बड़ हुई है और हमें पता लगा है। तो देखो KVS की cutoff तो हाई जाने वाली है बट इस वीडियो का मोटिव है कि हम नॉमिनाइजेशन पर बात करें कि नॉमिनाइजेशन से क्या फ़र्क पड़ेगा। अगर आप लगा करके चल रहे हो कि आपके 125 Marks हैं तो देखो पूरे पूरे चांसेस है कि आपके Marks बढ़ सकते हैं। पहली चीज आपके Marks बढ़ेंगे रिवाइज आंसर की के, जिसमें आपने पाँच से छह नंबर आपके बढ़ेंगे। और नॉर्मलाइजेशन में भी अगर आपकी हार्ड shift है, अगर आपकी टफ shift में आता है तो भी आपके दस ग्यारह नंबर बढ़ सकते हैं। मीन्स के अभी भी चांसेस हैं कि अगर 125, 130 वाले बच्चे के भी ना 10 से 15 नंबर बढ़ सकते हैं और वो 140 वाली कैटेगरी में आ सकते हैं, ठीक है। और अगर आपका एग्जाम मान लो 155 Marks बन रहे हैं, आपके 160 Marks बन रहे हैं और आपकी इजी shift है, तो आपके Marks कम भी हो सकते हैं, आपके Marks कम होंगे, ठीक है। अब लाइब्रेरियन वाला ही एग्जाम्पल ले लेते हैं। सिर्फ दो shift में पेपर था, सिर्फ दो दिन में पेपर हुआ था, तो एक shift में बहुत ही टफ एग्जाम था, बहुत ज़्यादा टफ, और सेकंड वाले में बहुत आराम से, बहुत इजी तो नहीं पर ठीक ठाक था। फर्स्ट shift के कंपैरिजन में सेकंड में बहुत आसान था, ठीक है। तो अब हुआ क्या है, लाइब्रेरियन वालों में बच्चों के ना ग्यारह ग्यारह नंबर तक कम हुए हैं, ग्यारह नंबर तक। लास्ट टाइम वीडियो पर आपकी कमेंट थी कि नॉमिनाइजेशन में Marks कम नहीं होते, तो जो मैक्सिमम लाइब्रेरियन में एग्जाम में Marks कम हुए हैं ना, वो ग्यारह नंबर कम हुए हैं। It means किसी बच्चे के 135 नंबर बन रहे थे और 11 नंबर कम करके उसको 124 नंबर बन रहा है, और उसने बोला था कि उसने काउंट करा हुआ है। मैं स्क्रीन पर आपको यहाँ पे दिखा देती हूँ कि किन बच्चों के कितने नंबर बन रहे हैं। और ये जो एक 70 की लाइन में आप Marks देख रहे होगे ना, इस बच्चे के 86 Marks थे, जिसमें इसको 72 या 73 Marks हैं। ये मीन्स मैं आपको ये बताना चाह रही हूँ कि ना Marks कम हो रहे हैं, और जो हाईएस्ट Marks बढ़े हैं अभी तक जो मुझे पता चला है ना, बच्चों के 16 नंबर बढ़े हैं, टोटल 16 नंबर। तो मीन्स नॉर्मलाइजेशन में अगर आपकी टफ shift थी, टफ shift थी और आपका इजी स्टार्टिंग के दिनों में पेपर था, तो बहुत ज़्यादा चांसेस है कि आपके नंबर बढ़ेंगे रिवाइज आंसर की से भी और नॉर्मलाइजेशन से भी। बट येस, अगर आपकी इजी shift थी और मान लो आपके डेढ़ सौ नंबर बन रहे हैं, एक सौ पैंतालीस नंबर बन रहे हैं, तो अभी भी चांसेस है कि आपके नंबर कम हो सकते हैं। और इस बार जो हमारा नॉर्मलाइजेशन है ना, वो परसेंटाइल बेस है, ये shift to shift very करेगा ही। अभी सारे बच्चों को पता है क्या मिसकंसेप्शन बन, मिसकंसेप्शन बन रखा है कि shift से shift की लड़ाई है, shift to shift very करेगा। मीन्स कि मान लो 21 तारीख में है, 21 तारीख में दो shift हुई है, पहली shift और दूसरी shift, तो पहली shift टफ थी या दूसरी shift टफ थी, और उनमें आपस में कंपैरिजन करके स्टार्टिंग के बच्चे उठा लिए जाएंगे। मीन्स जो ज्यादा जिनके Marks है ना ऊपर ऊपर के, उन बच्चों को ले लिया जाएगा और उनको interview की cutoff में डाल दिया जाएगा, जबकि ऐसा कुछ नहीं होता। shift to shift तो वेरी करेगा ही, shift तो shift से मिलाई जाएगी, बट इस बार जो है नॉर्मलाइजेशन ये वाला जो है ये परसेंटाइल बेस है, जिसमें आपको ओवरऑल सारा देखना पड़ेगा। तो इसमें एक shift को दूसरी shift से कंपेयर नहीं किया जाएगा, इसमें सारी शिफ्टों को सारी शिफ्टों से कंपेयर करा जाएगा। ये मैंने लास्ट वीडियो में भी बोली थी, मैं अभी भी बोल रही हूँ, shift to shift very करेगा, बट ओवरऑल जितनी shift है ना उसमें देखा जाएगा कि कितनी shift टफ निकल करके आती है। वो तो एक ऑन एन एवरेज आपका सारा result निकल के आएगा कि हाँ कितनों के बच्चों के Marks कितने बन रहे हैं, एवरेज Marks के बेस पर आपकी shift हार्ड और टफ डिसाइड करी जाएगी।
तो इसमें एक दिन की एक शिफ्ट टफ है ऐसा नहीं होगा। चार पाँच दिन पेपर हुए ना तो पाँच दिन में टोटल दस शिफ्ट में पेपर हुए, ठीक है। तो चार शिफ्ट टफ है, चार शिफ्ट टफ है तो बाकी उसके कंपैरिजन में छह इजी आ गई। तो चांसेस अब ये रहेंगे कि उन चारों ही शिफ्ट के बच्चे जो होंगे, जिनका एग्जाम ऑन एन एवरेज बच्चों के Marks कम बन रहे होंगे, या मान लो पहले दिन जिनका पेपर पड़ गया उनको ऑथर के नाम नहीं पता थे, तो उनके Marks ना नॉर्मलाइजेशन में बढ़ाए जाएँगे, बढ़ाए जाएँगे, ठीक है, बढ़ाए जाएँगे। सेकंड चीज, जो छह शिफ्टें हैं जिनमें बच्चों के इजी, मतलब बच्चे अच्छा अच्छा स्कोर कर रहे हैं, 140, 142, 145, ये कॉमन Marks है, एक एवरेज Marks है। It means कि बच्चे इसमें अच्छा स्कोर कर रहे हैं। तो अब इसमें क्या करा जाएगा, इनको बैलेंस करने के लिए जो हमारी छह शिफ्ट है ना, इनके बच्चों के Marks कम करे जाएँगे। अब ऐसा कम नहीं है अगर एक बच्चे के सात नंबर कम हो रहे हैं तो सबके ही सात कम कर दिए जाएँगे, नहीं, ऐसे भी नहीं होता। ये एक ऑन एन एवरेज आपकी परफॉर्मेंस को देखा जाएगा कि परफॉर्मेंस आपकी कहाँ वेरी कर रही है और आपकी टोटल शिफ्ट का एवरेज कितना आना चाहिए। जैसे कि जो चार शिफ्ट टफ है, वन थर्टी, वन थर्टी मान लो सबका आ जा रहा है वन थर्टी, और जो बाकी की छह शिफ्टें हैं उनका जा रहा है one forty five, one forty. तो अब इनको करने के लिए क्या करा जाएगा कि जो वन फोर्टी फाइव वाले, वन फोर्टी वाले Marks हैं बच्चों के, उनको वन थर्टी फाइव तक लाया जाए, मीन्स कि एक एवरेज निकाला जाए वन थर्टी फाइव पर, और जो वन थर्टी बच्चे स्कोर कर रहे हैं ना उनको वन थर्टी फाइव पे लाया जाए, ताकि कि जो आपकी जो नॉर्मलाइजेशन है ना वो बराबर हो जाए बैलेंस करने के लिए, ठीक है। तो ये सेम चीज अभी KVS में लाइब्रेरियन में भी हुई है। तो मैं आपको बताना चाह रही हूँ कि इसमें सिर्फ दो शिफ्टें थी, दो दिन पेपर हुआ था, तो उसमें ये है, तो KVS में तो कितनी सारी शिफ्टें हैं, कितने सारे दिन हैं, तो इसलिए तो टाइम लगना लाजमी है। तो नॉर्मलाइजेशन में आप ये रेडी रहो कि आपके Marks कम होंगे। बहुत सारे बच्चों का माइंडसेट ये बना हुआ है कि नॉर्मलाइजेशन में Marks कम नहीं होते, जबकि ऐसा कुछ नहीं है। result आएगा, आप लोग देख लेना। KVS की सबसे अच्छी बात अभी यही है कि वो आपके ना Marks दिखा रहा है नॉर्मलाइजेशन के बाद। लाइब्रेरियन का इन्होंने result निकाल दिया, cutoff निकाल दी, उसके दो दिन बाद इन्होंने सबके नॉर्मलाइजेशन वाले Marks रिलीज करे हैं। तो आप सबने अपनी आंसर की से ना आंसर मिलाए हुए हैं कि मेरे एक सौ दस बन रहे हैं, मेरे एक सौ बीस बन रहे हैं, एक सौ पच्चीस बन रहे हैं। तो अभी वो आपको पता है, रिवाइज आंसर की आएगी, वो फाइनल हो जाएँगे कि हाँ भाई इतने बन रहे हैं। इसके बाद नॉर्मलाइजेशन में आप देखना कि आपके Marks कितने हैं, तो तब फाइनली आपको पता चलेगा कि आपके Marks कम हुए हैं या बढ़े हैं। बट ये सारे मत सोच के बैठो कि सबके Marks बढ़ेंगे, अगर सबके ही Marks बढ़ेंगे तो फिर ये एवरेज कैसे होगा, फिर ये बैलेंस कैसे होगा चीजें। तो लास्ट वीडियो पे जो आपके वो कमेंट्स है ना, उसको क्लियर करने के लिए मैंने बोला है, ये वीडियो बनाई है कि आपके Marks इसमें कम हो सकते हैं। अगर आपकी शिफ्ट हार्ड थी तो बहुत चांसेस है कि आपके Marks बढ़ेंगे, बट अगर आपका शिफ्ट इजी शिफ्ट में आ रहा है और बहुत अच्छे अच्छे Marks बन रहे हैं बच्चों के, तो डेफिनेटली 99% चांसेस है कि आपके Marks कम भी हो सकते हैं। तो आप दोनों ही तरीके से मेंटली प्रिपेयर रहो। और इसके अलावा बहुत सारी चीज़ें हैं जो हमारी cutoff को अफेक्ट करने वाली है ऑब्वियसली, जिसमें बहुत सारे बच्चों के 160 प्लस, 172 प्लस, उनका तो कोई क्या ही बिगाड़ेगा, है ना। जो बच्चे ऑलरेडी 160 प्लस, 172 प्लस स्कोर कर रहे हैं, उनका तो कोई कुछ नहीं बिगाड़ सकता, उनका तो नाम है ही interview में, है ना। जो कैसे भी आए हों पता नहीं अब, उनका तो नाम है interview में। बात क्या है, जो ये 120 से 140 के जो बच्चे फंस रहे हैं ना, उसमें भी इतना ज़्यादा डाउट हो रहा है कि क्या होगा। तो वो चीज़ें हमारी नॉर्मलाइजेशन के बाद ही फाइनल होंगी। तो नॉर्मलाइजेशन ना परसेंटाइल बेस है, shift to shift तो वेरी करेगा ही, बट साथ में ओवरऑल परफॉर्मेंस भी जज करी जाएगी और उसके पे बेस पे ना Marks कट सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा अगर आपको कोई और डाउट है या नॉर्मलाइजेशन कैसे होगा, क्या है क्या नहीं, तो वो आप कमेंट करके पूछ सकते हो।